फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं photo translator app के बारे में। Photo translator app kya hai, कैसे यूज करें। Photo translator app की मदद से आप किसी भी लैंग्वेज को अपने लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं photo translator app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और आपको photo translator app को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है, तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिसेंट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप जो भी रिसेंट में ट्रांसलेट करेंगे वो आपको यहाँ पर नज़र आएगा। पिन का ऑप्शन यहाँ पर है, आप जो भी ट्रांसलेट कर सकते हैं उसे आप पिन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको सबसे पहले उसे ओपन करना है, यहाँ पर आपको पिन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप उसे पिन करके रख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर वॉइस ट्रांसलेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप बोल करके ट्रांसलेट कर सकते हैं, इसमें आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रांसलेट करना है, जैसे यहाँ पर लैंग्वेज आपको सिलेक्ट कर लेना है, आप किस लैंग्वेज को किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप बोल करके उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं, उसे कॉपी कर सकते हैं, यहाँ से शेयर कर सकते हैं। अभी हम इसे बैक कर देंगे और यहाँ पर आपको कैमरा का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर से आप फ़ोटो खींच करके आप उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं या फिर फ़ोन के गैलरी में से फ़ोटो ले करके आप उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको गैलरी का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर से आप गैलरी में से फ़ोटो ले करके आप उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पर थ्री लाइन में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ट्रांसलेट फॉर कैमरा, यहाँ पर कैमरा से आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पर फ़ोन के गैलरी में से फ़ोटो ले करके आप उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, वॉइस ट्रांसलेट और टेक्स्ट ट्रांसलेट का ऑप्शन। यहाँ पर आप क्लिक करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम कुछ टाइप करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है, आप किस लैंग्वेज को किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है। तो यहाँ पर मैंने इस साइड में इंग्लिश सेलेक्ट किया है, इधर हिंदी सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पर मैंने इंग्लिश में हेलो टाइप किया तो यहाँ पर हिंदी में ये ट्रांसलेट हो गया है। तो इस तरह से आप यहाँ पर ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.